अपना लास्ट लेक्चर था मैंतमेटिकल इसनेंग चल रही थह ना लेक्चर चलना था अपना राजिस्तान में जो अपना सैट का एक्जाम उसके लिए फ़स्ट पेपर और जो उजी सी नेट है उसके लिए फ़स्ट पेपर इसमें आपको सिलेवस मेंशन करी दिया था उसके बाद मैं अपना टॉपिक चल रहा था मैथमेटिकल रीजिनिंग वाला मैथमेटिकल रीजिनिंग मैं सीरीज को देखा हमने सीरीज के अपने नेट में जो कोशन आये हुए थे प्रीवेस येर में वह भी हम सॉल्व कर चुके हैं सीरीज में अपने देखा था ना अर्थमेटिक और जोमेटिक प्रोग्रेशन देखा था उसके बाद मैं फिर आज जो अपना सेकंड लेक्चर है इसका ये रहेगा आपका कोडिंग एंड कोडिंग के कोशन सॉल्व करने के लिए आपको क्या-क्या आना चाहिए जैसे मैंने आपको बताया देना कि सीरीज के कोशन सॉल्व करने के लिए क्या-क्या आना चाहिए ऐसे ही अगर आप coding decoding के question solve करना चाहते हो तो आपको ज़्यादा कुछ जानने ही रूत नहीं है इसमें कुछ याद भी नहीं रखना ज़्यादा केवल जो ABCD के letter send 26 उनकी position और का number सइथ याद रखना है आपको अगर इतना याद कर पाते हो आप तो आपका easily काम निकल जाएगा मैं इदर एक कवर mention कर देता हूँ न फिर इस तरफ हम question solve करेंगे net में आए हुए questions यहाद है आपका फर्स्ट पोजिशन पर सेकेंड थर्ड फोर्थ 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 और 13 फिर उसके बाद में मैंने क्या बोला था कि अब आपको यह थोड़ा सा उल्टे sequence लेखना है न इनका जैसे इदर से लेखेंगे तो N O P Q R S T U V W X Y J इसकी पोजिशन होगी 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 26 एक तो आपको लेटर्स की पोजिशन आने चाहिए न कोडिंग डिकोडिंग के कोशन करने के लिए दूसरा क्या है यह जो A B C D लिखी जाती है यह आप इनको ऐसे समय सकते हो कि यह ऐसे एक साइकल चलता है महलब आपसे पूचा जाए कि G के बाद में क्या आएगा तो G के बाद में क्या आएगा H आएगा मैं आपसे पूचा हूँ कि L के बाद में क्या आएगा तो M आएगा और M के बाद में क्या आएगा M के बाद में N आएगा यह सब आपको पता है लेकर आप से पूँचे जाए कि Z के बाद में क्या आएगा तो Z के बाद में आपको बापस से क्या बताना है A बताना है तो इसको A, B, C, D की जो letters है इनको A, J आपको cycle में मानना है कि सभी क्या है यह cycle में अगर आप से पूँचे जाता है कि A में से A गठा होगे तो क्या मलेगा Z मलेगा समझ मागी बाद तो Z के बाद का नमबर पूचे तब तो A और Z से पहले का नमबर पूचे तो A से पहले का पूचे तो Z बताना है यह ध्या लगने वाली बात है अब हम क्या देखेंगे इसके question किस type किया देना previous year में तो पहले जो अभी latest अपना UGC net का exam हुआ है उसके question देख लेते हैं उस जो exam में आई हुए है तो सबसे पहले मैं आपके सामने question note करने जा रहा हूँ न जो UGC net 2022 में आया हुआ है जैसे इसने बोला है एक term है B E A beautiful को इसने क्या लेखा है A D Z T A D Z T S H E K यह कुछ लेखा है इसने ना A D Z T S H E T के लेखा है फिर उसके बाद मैं इसने पूचाए कि हैंड सम को क्या लिखा जाएगा यही लिखी है beautiful की spelling B E A आचा यह और रहा है इसमें T I F U N यह दिया है आपको beautiful और बुलाएं कि beautiful को किसी language में क्या लिखा जाता है A D Z T S H E T K तो उसी कूट वासा में कोडिंग में हैंड सम को क्या लिखा जाएगा आपको यह बताना है आप एक मिनट वीडियो को पहुश करके खुद भी पहले कोशिस कर सकते हो फिर हम बताने जा रहा है इसको क्या लिखेंगे तो ऐसे question solve करने के लिए आपको क्या करना है जैसे इसने क्या बोला है कि beautiful को ADJ लिखा है तो handsome को क्या लिखा है पहले इसको आप decode करने ही कोशिस करो कि इसमें क्या-क्या फेर बदल किया है इसने तो देखो यहाँ पह है B और A में कुछ relation दिख रहा है आपको मतलब B मैंसे क्या किया होगा इसने 1- क्या होगा ऐसे E और D में कुछ relation दिख रहा है आपको यहाँ भी क्या किया होगा –1 देखो A और Z में कुछ relation दिख रहा है आपको मैंने क्या बताए तब ही अगर आप जैसे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा आपको यहां पर प्लस किया है माइनस किया है प्लस करते तो भी आता माइनस करोगे तो जैड आएगा तो यहां भी क्या किया है इसने माइनस वन यहां पर क्या किया है माइनस वन नहीं किया है तो इन sum में आपको क्या देखने को पता है, sum में क्या किया है, minus 1 किया है, अच्छा यहां पर बताओ, T और S में क्या relation है, यहां भी क्या किया है, minus 1, या plus one minus one ही क्या है I और H में F और E में मतलब sum में क्या क्या है इसने minus one किया है तो आपको भी क्या कर देना है उदार minus one कर देना है तो आपको पहले जो दिया गया है उसको पहले decode करना पढ़एगा है न तब जाकि आप आने वाले को decode कर पाऊगे तो आपको क्या करना है, इस में से minus 1 करोगे तो क्या हैगा, G, इस में से करोगे तो, Z, इस में से करोगे तो, M, इस में से करोगे तो, C, इस में से करोगे तो, R, इस में से करोगे तो, N, इस में से करोगे तो, L, इस में से करोगे तो, D, आएगा, तो यह हो गया handsome को उसी language में क्या लिखा जाएगा GZMCRNLD यह आपका जो अभी latest last time 2022 वाला जो UGC NET का exam लगा था उसमें आए होगा portion है यह तो आपको पता यह होगा कि UGC NET का first paper है वो ही अपने इस बार set का first paper होने जा रहा है और अभी जैसे कि NET में 40% marks लाना जरूरी होता है ना तो इसमें भी आपको कम से कम 40% marks लाना जरूरी रहेगा 40% marks अलग से लाना जरूरी है ना अलग से पास होना जरूरी है इसमें तो यह वाली बात समझ माई आपको 50% 40% marks लाना जरूरी होगा अलग से लाने है ना इस paper में आप बले ही जैसे subject में top कर जाओ और इसमें 40% marks नहीं आए तो आप पहली जवल नहीं हो पाओ गया ना सेट में अच्छा ऐसे ही यूजी सिनेट 2022 माया हुआ दूसरा कोशन देखने जा रहे हैं जैसे किसी लेंग्वेज में जो मधर है इसके पांच या छे टाइप फॉर्सिवल होते हैं और पांच टाइप के ही कोशन मंडा सकता है कोडिंग डी-कोडिंग के तो सारह हम देखलेंगे न कोशन कि मार्ण हुए तो किसी कोडिंग लेंग्वेज में मधर को क्या लिखा जाता है कू वी कि जी टी कोई कोडिंग लेंग्विज है उसमें मदर को क्या लिखा गया है ओ क्यू वी जे जी टी तो आपको ऐसे लिख लेड़ा है सबसे पहले फिर अब इन में क्या करना है आपको कमपेरियन करके देखना है ना तो देखो यहां पर है म के बाद में और ऐंग और एंग के बाद में अ बाता है और आपको अ कबुशा गया है तो इसमें भी प्लस टूएड किया है अब आपसे पहुचा गया है कि इसी कोडिंग लेंग्वेज में पार्टनर को क्या लिखा जाएगा उसी coding language में partner को क्या लिखा जाएगा तो आपको क्या करना है sum में 2-2 add कर देना है एक छोड़ के लिखना है P के बाद में आएगा Q के बाद में आएगा R A के बाद में आता है B B के बाद में आएगा C R के बाद में S S के बाद में T यहां पर क्या आएगा V यहां पर P यहां पर G यहां पर T तो sum में क्या कर देना है plus 2 add कर देना है तो यह तो बिल्कुल basic type का question है इसको type first बोलते है इसमें आपको क्या करना होता है जितना आप वो add करने की बोल रहा है उतना ही आपको add कर देना यह इसमें coding decoding में हो गया type first अब इसी में देखेंगे type second के question है ना किस types जाते हैं दोड करो इसको जलती से आप देखेंगे type second यह आपने type first के question देख लिए ना type first के question में क्या देखा आपने जो भी आपको दिया गया है आपको comparison करना है दोनों में उसके बाद में वो अगर add करने की बोल रहा है तो आपको भी add कर देना है अगर वो गठाने की बोल रहा है तो आपको भी गठा देना है यह हो गया type first अब देखो type second का question कैसे आता है type second में पूचा जाएगा आपसे यदि किसी coding language में जो चार कोल होता है चार कोल को उसने बोला है कि इसको लिखा याता है 45 64 45 चार कोल को क्या लखा गया है 45 16 14 13 तो उसी coding language में C O A L C A R कोल कार को क्या लिखा जाएगा तो यह type second वाला है इसमें आपको क्या किया गया है कि सीधा सीधा इसने बोला गया है जैसे कि यहांपे C का code क्या दिया है इसने 4 H का code क्या दिया है 5 A का code 1 R का code 6 मतलब यहांपे जो A B C D वाला relation है न वो कोई relation नहीं है यहांपे जो relation है वो आपको यहीं से question से ही निकालना है तो सबसे पहले क्या करना है आपको सभी letters का code मिल गया और यह जो call card में letter आ रहे हैं वो सारे C में से हैं कोई भी नया letter नहीं है इसमें तो आप इस condition में आप क्या करोगे जैसे C का code क्या होता है उपर से देखे लिखना है आपको ना type second के note करो जल्दी से तो आप फर्स्ट सेकिंड समझ में आया होगा आपको टाइप फर्स्ट में इस टाइप के question दे सकता है अब देखते हैं इसी में अटाइप थर्ड ताइप थर्ड में आपको क्या दे सकता है जैसे इसमें आपको जो ABCD letters है ना इनका जो number लिखा गया है इस number के basis में दे सकता है एक कोशन देख लेते ना उसका भी किस टाइप से आया होगा है जैसे किसी coding language में दिया गया है आपको जो बैट है इसका मतलब तो कितना होता है 23 और जो cat है इसका मतलब क्या दिया गया आपको 24 तो उसी language में बॉल को क्या लिखा जाएगा यह जो type 3 का question है यह आता है आपका जो ABCD की जो number आपको लिखाई थी ना यहां से आता है तो देखो आप जो बी है बी की position बोलो क्या है भी आता है दूसरे number पे यह आता है first number पे और T आएगा टी का position बोलो यह से 20 number पे अगर यह आपको याद रहेगा एक तो आप लिखके बताऊगे एक आपको पहले सी दिमाग में set है ना figure तो आप इसको आराम से कर पाऊगे तो यह कितना हो गया जोड़के 23 ऐसे यहां पे आ और इसकी 21 20ए टोंटी हो जाएगा तो यह जोड़के कितने हो गए 24 तो उसी लेग्वेज में बॉल को क्या लिखा जाएगा तो 2 प्लस 1 प्लस L की पॉजिशन 12 प्लस 12 कितना हो गया है जोड़के 27 तो बॉल कोस लेंगविज में के लिखा जाएगा 27 लिखा जाएगा आगी वाद समझ में अब देखो इसी में एक कोशन दिया गया है दूसरे टाइप का यह ABCD की पॉजिशन के बैसिस पर ना अब देखते हैं सेकेंड यह दिया गया है किसी लेंगविज में लंडन दिया गया है और इसको क्या लिखा गया है इसने पचीश इसका कोड बोलो हां से है ना इसका दिया गया है 12 होका बंदरा चॉधा चार घॉद्य क की लेंगविज में लंडन को कितना लिखा Jagata आए 15 14 4 इसे मिले हुए लेटर दिये गया है तो उसमें आपको बताना है कि जो ह आमेरिका है इसको क्या लिखा जाएगा तो आपको दिमाग तभी काम कर पाएगा जब आपको है ना इनकी पोजिशन याद रहेगी तो जैसे ही आपको L दिखा और 12 दिखा तो आपको एक रिलेशन अपने आपी पता लग जाएगा कि यह L जो है 12 नंबर की पोजिशन पर आता है इसका मतलब यह डारेक्ट 9C की 3A की 1 तो अमेरिका को क्या लिखा जाएगा उसी लेंग्वेज में यह लिखा जाएगा लेकिन कोजिशन कब कर पाऊगे आप जब आपको इनकी पोजिशन याद रहेगी यह हो गया टाइब थर्ड देखो और आप नंबर की पोजिशन के बिएसे इस पर और कैसे किस कोजिशन आया हुआ है कि कोडिंग के कोडिंग का कोशन सॉल करने से पहले यह तो आप जल्दी से लेकि लिए ना जो भी रफ काम वो मिलता है ना आपको रफ पेज उस पर जाके उनकी पोजिशन लेकिवाना जाते ही और कैसे कोशन आता है जैसे कोशन आया हुआ है किसी कोडिंग लेंगवेज में जो डीड है र ए ए डी रेड को क्या लिखा जाता है 14 तो उसी लेंगवेज में लर्न को क्या लिखा जाएगा तो सबसे पहले आपको क्या करना है इनकी पोजिशन बतावाए न जल्दी से आर की पोजिशन क्या होगी वहां से बताना है आर कितने नमबर प्याता है 18 E कितने प्याता है 5 A 1 D 4 अगर आप इनको एड करते हो तो कितना आएगा ये 28 इसका मितलब जो भी एड करके आना था इसने क्या कर दिया इसको Half कर दिया जस्ट 28 बट्टे 2 करो के तब ही तो चो जाएगा न तो आपको क्या करना है बस सब को एड करो उसको 2 से क्या कर देना है Divide कर देना है न तो L की पोजिशन बताओ 12 12 प्लस 5 प्लस 1 प्लस 18 प्लस 14 अगर आप इनको एड करोगे तो एड करके कितना रहा है 50 और क्या करना है आगे 2 से Divide करना है तो क्या जाएगा 25 तो एक इस टाइप का question भी इसमें बन सकता है पोजिशन के basis वे है अगर आपको भी Limited कर देना है अगर वो गठा रहा है तो आपको भी देना है वो टेवाइड चरता है तो आपको भी liberal कर देना है या छोटा सा काम एक next if he just lets me 5 id 7, 2, इसको लिखा गया है कितना, 9, ऐसा ही किसी लेग्वेज में, 6, 3, 4, 2, इसको कितना लिखा गया है, 6, ऐसी 7, 5, 8, 4, इसको भी कितना लिखा गया है, 6, तो उसी without resist, 9, 2, 3, 6, इसको कितना लिखा जाएगा, समझ καते संच क्या करना है, इसको इसमें जितने की letters है इनको सबको add किया गया है तो अगर आप इनको add करोगे तो क्या आएगा 5 प्लस 4 प्लस 7 प्लस 2 कितना आएगा add करके 5 चार 9 सा 16 अटारा अटारा आगया फिर इनको फिर से add करो 1 प्लस 1 कितना आगया 9 मतलब जब तक की single digit वाला नहीं आ जाए letter तब तक आपको add करते रहे ना सबी letter को ऐसे ही इसको देखो add करके कितना आएगा 6 प्लस 3 प्लस 4 प्लस 2 कितना आएगा ये 1 5 अब फिर से क्या गरना है कितना आएगा 6 मतलब जब तक single digit वाला नहीं मिल जाए letter तब तक आपको क्या करते रहना है add करते रहना है प्लस 5 प्लस 8 प्लस 4 कितना आएगा 24 अब क्या करना है आपको 2 प्लस 4 कितना आ गया 6 जब तक single digit नहीं मिलेगा तब तक add करते रहो तो अब इसमें आ जाएगा इसका answer 9 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 6 ये कितना होगा 9,2,11,3,4,6,20 तो 2 प्लस 0 कितना आएगा 2 आगवाज समझ में ये next type था जो possible हो सकता है एक type और देखेंगे इसमें जिस type का question बनता है बाकि ये 5 से 6 type है जिसके question बन सकते हैं तो जब भी आप coding decoding के question solve करोगे तो आप ये 5-6 type ही आपको सोच रहे है कि कौन सा type इसमें से possible हो सकता है जल्दी से note करो फिर दूसरा type देखें जो possible है अब देखेंगे coding decoding का next और last वाला type है जो possible हो सकता है इसमें कोडिंग decoding को solve करने में इसमें डिगरी और वो पढ़ाई कोई काम नहीं आती इसमें तो आप कितना दिमाग काम करते हैं आपका बहुत काम आएगा नहीं आप है जैसे कोई coding language है उसमें लिखा गया है मैं प्रसन हूँ इसको लिखा गया है 3, 6, 7, 6 आप उदास है इसको लिखा गया है 7, 4, 8 पिर है प्रसन और उदास इसको लिखा गया है 4, 6, 9 से तो आपको पूचा गया है कि उस coding language में जो और बर्ड है इसका code क्या होगा तो अब यह बहुत आसान है आपको क्या करना है इसमें comparison करना होता है ना जैसे आपने comparison किया first में और second में देखो इसमें बुल रहा है मैं प्रसन हूँ और आप उदास हैं पिर उसके बाद में आपने comparison किया आप उदास है और last में प्रसन और उदास तो देखो इन दोनों में अगर आप comparison करोगे आप उदास है और प्रसन और उदास तो देखो इसमें कुछ common मिल रहे क्या इसमें हमको common मिला देखो एक तो जैसे उदास common है ना उदास common मिल गया और bird कौन सा common मिल रहा है दोनों में फोर इसका मतलब फोर जो है किसका code होगा दोनों में बर्ड तो common है four और इधर कौन सा है उदास तो उदास का मतलब क्या हो गया four या four का मतलब हो गया उदास अच्छा अगर आप इसमें और इसमें कम्पेरियन करते हो तो कौन सा वर्ड कॉमन मिल रहा है आपको वर्ड तो six कॉमन है दोनों में और इधर कौन सा कॉमन है प्रसंद तो इसका मतलब six किसका कोड हो गया ऐसे पता करना होता है इसमें दोनों में कंपरियन करके जो कोमन मिल रहा है वो पूड होगा उसका अब देख़ों को इसमें और का बढ़ मुझा है ना तो इसका और का होगा तो 469 वैसी कुछ ना को जिसमें शी प्रसंद का पता है कितना है six उदास का पता है four तो नाइन किसका बचा और का तो और का क्या हो जाएगा फिर नाइन तो इस टाइप का कोशन भी बनता है ना इसको नोट करो एक और इसी टाइप का कोशन आपको नोट कराते हैं फिर है ना उसमें आपको बताना है किसका कोड क्या होगा इसमें आपको कमपरिजन करना होता है यह coding decoding का last type था जो आपने अभी अभी देखा अगर आपको coding decoding अच्छे से समझ मा गई है तो यह आपके लिए कोशन है छोटा सा किसी coding language में table chair counter दिया गया है आपको इसको क्या लिखा गया है 124 लिखा गया है न चेयर computer bench इसको लिखा गया 463 table book और bench को लिखा गया 267 तो उस coding language में book का code क्या होगा चार option आपके सामने 7134 अगर आपको समझ में आ गई है coding decoding तो आपको comment box में इसका answer निकालना है comment box में अगर आप सही answer देते हो तो हम समझ लेंगे कि आपको coding decoding अच्छे से समझ में आ गई है अब इसके बाद में आपका next जो lecture आने वाला है वो आएगा relationship को लेके अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो share करो अपने friends के साथ मैं ज्यादा से ज्यादा लोगों से subscribe करवा हूँ अभी आपके लिए जो यूटूब पर वीडियो मिल रहे हैं अगर आपको फुल वीडियो का सब्सक्रिप्शन देना है तो आप दिए गए नमबर पर कॉंटेक्ट कर सकते हो कि आज की वीडियो में इतना ही